Mangalmay Parivar आगरा के द्वारा 15 सितंबर से कोठी मीना बाजार मैदान के श्री धाम में श्री रामलीला कथा महोत्सव आयोजित होने जा रहा है। श्री कथा उत्सव में व्यासपीठ से संत विजय कौशल जी महाराज भक्तों को श्री राम कथा का श्रवण कराएंगे। कथा उत्सव की तैयारियों को लेकर जयपुर हाउस कॉलोनी स्थित आयोजन समिति के महामंत्री Rakesh Agarwal के आवास पर संस्था सदस्यों ने एक बैठक की।
परम पूज्य गुरुदेव संत श्री विजय कौशल जी महाराज जी की श्री राम कथा दिसंबर माह में 15 दिसंबर से 22 दिसंबर कोठी मीना बाजार में होने जा रही है। आज हमने कार्यकारिणी की मीटिंग रखी हुई है। इस कार्यकारिणी की मीटिंग में काफ़ी लोग आए हुए हैं और हमको सभी को क्या-क्या काम सौंपा जाएगा, क्या-क्या काम देखे रहेंगे कथा का, यह सब कार्यक्रम की पूरी रूपरेखा बनी है। इसके अंदर हमारे अध्यक्ष घनश्याम दास अग्रवाल जी हैं, महामंत्री मैं राकेश कुमार अग्रवाल, कोषाध्यक्ष हमारे जो है महावीर मंगल जी हैं। इस कथा के मुख्य यजमान श्री सलील गोयल जी हैं, श्रीमती उनकी आशा गोयल जी हैं और पूरी सबकी क्या-क्या रूपरेखा देख रही है कथा के बारे में आज इसकी जानकारी पूरी हमने सभी लोगों को दी है कि किसको क्या काम सौंपा जा रहा है। कलश यात्रा हम 15 तारीख को निकालेंगे, रविवार के दिन सुबह समय होगा 8 बजे से कलश यात्रा का, चिंता हरण महादेव मंदिर से। मैं Agra आपके चैनल के माध्यम से माता बहनों से कहना चाहता हूं कि इस कलश यात्रा की टिकट बांटी जाएंगी, वो अपनी टिकट ले लें, जिससे कि कलश लेने में उनको बड़ी सुविधा मिलेगी।
पूरा शहर जानता है, देश विदेश में भी नाम फैला हुआ है ऐसे Mangalmay Parivar का, जो महाराज जी द्वारा संस्थापित है। संत श्री विजय कौशल जी महाराज ने इसका संस्थापना की थी और इसी के तहत जो पूरे देश में कथाएं होती हैं, इसी श्रृंखला में Agra में भी फिर से 15 दिसंबर से 22 दिसंबर तक कथा होने जा रही है कोठी मीना शाहगंज में। और आज यहाँ जो Mangalmay Parivar के महामंत्री हैं श्री Rakesh Agarwal जी, उनके निवास पर सभी को जितनी कार्यकारिणी मंगल परिवार के लोग हैं उनको बुलाया गया और बुला करके उन्हें अवगत कराया गया सभी अपनी अपनी व्यवस्था संभाल लें और इस कार्यक्रम को भव्य बनाने में पूरी पूरी मदद करें।
Agra Mangalmay Parivar द्वारा इसकी स्थापना हमारे परम पूज्य गुरुदेव श्री विजय कौशल जी महाराज जी द्वारा की गई थी। परम पूज्य गुरुदेव जी की अमृतवाणी की धारा जो बहेगी वो पंद्रह दिसंबर से बाईस दिसंबर तक बहेगी। सभी Agra वासियों से निवेदन है कि आके इस अमृत वर्षा को ग्रहण करें और गुरुदेव जी का आशीर्वाद प्राप्त करें।
कलश यात्रा से पहले एक कार्यक्रम रहेगा जिसमें कलश सज्जा होगी, मेहंदी का कार्यक्रम रहेगा, तो वो कार्यक्रम भी कथा स्थल पर ही हर बार की तरह होगा और उसमें महिलाएं बहुत पूर्ण रूप से भाग लेती हैं और बहुत रौनक लगाती हैं। उस वक्त जैसा कि कोठी मीना बाज़ार के लिए सब बोल रहे हैं कि चित्रकूट धाम हो जाता है, सच में ऐसा लगता है हम चित्रकूट धाम में हैं और राम रूपी गुरुजी यहाँ दर्शन देंगे और हम सबको अपनी कथा सुनाएंगे।